तो सब सब लोगों को पता ही होगा कि भारत की तरफ से प्रचंड जैसे अटैक हेलीकॉप्टरों का डेवलपमेंट करके एक बहुत बड़ा सफलता हासिल किया गया। बेसिकली ये जो प्रचंड हेलीकॉप्टर है ये भारत को हेलीकॉप्टरों के मामले में खाली आत्मनिर्भर ही नहीं कर रहा है, बल्कि भारत के हथियारों के एक्सपोर्ट के संभावनाओं को भी बढ़ा रहा है। और दोस्तों अब रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स अपने प्रचंड जैसे हेलीकॉप्टरों में एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी को जोड़ने का प्रयास कर रहा है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स की तरफ से एक ऐसे एंटी ड्रोन सिस्टम को डेवलप करने को लेके बातों को रखा जा रहा है, जो कि इंडियन एयरफोर्स अपने अटैक हेलीकॉप्टर खास करके प्रचंड जैसे स्वदेशी हेलीकॉप्टर के साथ साथ अपाचे जैसे अमेरिकी हेलीकॉप्टरों में इस्तेमाल कर सके। और बेसिकली इंडियन एयरफोर्स इस तरीके का हथियार इसलिए चाहता है क्योंकि मिडिल ईस्ट के लड़ाई और रशिया और यूक्रेन के लड़ाई में काफी बड़े मात्रा में आर्म्ड ड्रोन और रिमोट पायलट एयरक्राफ्टों का उपयोग किया गया है और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि मॉडर्न वॉरफेयर में आने वाले समय में जो ड्रोनों का भूमिका है वो काफी बढ़ेगा। और इस तरीके के ड्रोनों को न्यूट्रलाइज करने के लिए अगर अटैक हेलीकॉप्टर के पास भी एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी होता है तो नो डाउट इससे इंडिया को भविष्य के लड़ाई में काफी अधिक फायदा मिलेगा। और दोस्तों ये जो मॉडर्न ड्रोन है ये कई कई बार ट्रेडिशनल एयर डिफेंस सिस्टमों को भी भेद देता है, जिस वजह से ड्रोनों का जो खतरा है वो लगातार बढ़ते जा रहा है। ऊपर से हाल ही में ही अमेरिका के द्वारा अपने हेलीकॉप्टर मतलब अपाचे हेलीकॉप्टर में एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी का सफलतापूर्वक डेमोन्स्ट्रेशन को अंजाम दिया गया है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि एक अपाचे हेलीकॉप्टर में मॉडर्न AGM one one four Hellfire मिसाइलों को इंटीग्रेट करके सऊदी अरबिया के अंदर एक ट्रेनिंग एक्सरसाइज के दरमियान ड्रोनों को न्यूट्रलाइज किया गया है। और दोस्तों इस सफलता के बाद इंडिया भी अपने हेलीकॉप्टरों में ऐसे सिस्टमों को इंटीग्रेट करना चाहता है ताकि ड्रोन के खिलाफ एक प्रॉपर डिफेंस हो सके। हालांकि दोस्तों देखा जाए तो इसराइल के तरफ से ऑलरेडी अपने अपाचे हेलीकॉप्टरों में एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी को जोड़ा जा चुका है, जो कि एक तरीके से साफ करता है कि हेलीकॉप्टरों में एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी को जोड़ना कोई बड़ा बात नहीं है। दूसरी तरफ अगर इंडियन एयरफोर्स के बेड़े को देखा जाए तो एयरफोर्स के तरफ से साल 2015 में करीब करीब 22 अपाचे हेलीकॉप्टरों को खरीदा गया था और उसके बाद साल 2020 में करीब करीब 6 additional Apache helicopter Indian army के लिए खरीदने को लेकर भी ऑर्डर प्लेस किया गया है। फिलहाल एयरफोर्स को सभी के सभी 22 अपाचे हेलीकॉप्टर मिल चुका है, जबकि आर्मी को अपने हेलीकॉप्टरों का फिलहाल भी इंतजार है। दूसरी तरफ प्रचंड हेलीकॉप्टर के रूप में एक इंडिजीनियस हेलीकॉप्टर का डेवलपमेंट किया गया है, जो कि हाईली कैपेबल होने के साथ काफी टेक्नोलॉजिकली सोफिस्टिकेटेड है। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि ऑलरेडी ऐसे 15 हेलीकॉप्टरों को निर्माण करके इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स को सौंपा जा चुका है और 150 से अधिक हेलीकॉप्टरों का ऑर्डर है जो कि आर्मी और एयरफोर्स को मिलेगा। दोस्तों प्रचंड हेलीकॉप्टरों को देखा जाए तो एक हल्के वजन का हेलीकॉप्टर है जिसे कि साल 2022 में इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े में सर्विस में लाया गया था और हेलीकॉप्टरों के पास air to air, air to ground और इवन एंटी आर्मर्ड कैपेबिलिटी तो है ही, साथ में अगर इसमें एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी को जोड़ा जाता है तो इससे हेलीकॉप्टरों की क्षमता में और कई गुना वृद्धि होगा।
इवन इसके अलावा प्रचंड हेलीकॉप्टरों को देखा जाए तो स्पेसिफिकली इसे हाई ऑल्टीट्यूड वॉरफेयर के लिए बनाया गया है और इसी वजह से भी प्रचंड हेलीकॉप्टरों में अगर एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी को जोड़ा जाता है तो ये हेलीकॉप्टरों के लिए और अच्छा बात होगा। फिलहाल प्रचंड हेलीकॉप्टरों के जैसे हाई ऑल्टीट्यूड कैपेबिलिटी दुनिया के किसी अन्य हेलीकॉप्टरों के पास नहीं है, जिस वजह से भी इन हेलीकॉप्टरों को काफी खास माना जाता है। इवन मीडिया रिपोर्टों में यह भी क्लेम किया जा रहा है कि इंडियन आर्मी और एयरफोर्स की तरफ से अपने प्रचंड हेलीकॉप्टरों के बेड़े का ज्यादातर हिस्सा का deployment line of actual control और लाइन ऑफ कंट्रोल के उन क्षेत्र में किया जाएगा जो कि काफी ऊंचाई में है और हिमालयन बॉर्डर में है। फिलहाल दोस्तों प्रचंड हेलीकॉप्टरों में इस्तेमाल होने वाले हथियारों को अगर देखा जाए तो इसमें एक 20 मिलीमीटर के नेक्स्टर का कैनन का उपयोग किया गया है, जो कि हेलमेट माउंटिंग डिस्प्ले के साथ जुड़ा हुआ है, जिस वजह से इन कैननों का जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो काफी हाई है। इसके अलावा प्रचंड हेलीकॉप्टरों में चार एडिशनल हार्ड पॉइंट है, जिसके सहारे कई तरीके के आधुनिक और अलग अलग हथियारों को कैरी किया जा सकता है। दोस्तों इनमें से हर एक हार्ड पॉइंट में करीब करीब बारह F Z two seventy five laser guided rocket pod को लगाया जा सकता है, जबकि इसके अलावा अगर एयर टू एयर मिसाइलों को देखा जाए तो हर एक हार्ड पॉइंट में दो मिस्ट्रल जैसे एयर टू एयर मिसाइल लग सकता है। एयर टू ग्राउंड कैपेबिलिटी के लिए इनमें से हर एक हार्ड पॉइंट में चार चार ध्रुवास्त्र मिसाइलों को इंटीग्रेट करने का प्लान बनाया जा रहा है और अगर ऐसा होता है तो Prachand helicopter total 16 air to ground missile मतलब ध्रुवास्त्र मिसाइलों को कैरी कर सकेगा। जबकि प्रिसीजन गाइडेड म्यूनिशनों को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक इनमें से दो हार्ड पॉइंटों में हाई स्पीड लो ड्रैग श्रेणी के 250 बॉम्ब्स को लगाने का भी तैयारी किया जा रहा है। जबकि इसके अलावा प्रचंड हेलीकॉप्टर क्लस्टर म्यूनिशन और अनगाइडेड बॉम्ब्स के रूप में प्री फ्रेगमेंटेशन बॉम्ब 200 का भी उपयोग कर सकेगा और इन हार्ड पॉइंटों में ग्रेनेड लॉन्चरों को भी लगाया जा सकेगा। पर दोस्तों हेलीकॉप्टरों का सबसे खास बात है इसका हल्के वजन का होना और कंपोजिट मटेरियलों से बना होना। जबकि इसके अलावा इसमें एल्विट के compass, optronic suite, missile approach warning system, साप के radar and laser warning system और चैफ और फ्लेयर को भी लगाया गया है। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे इंडियन एयरफोर्स अपने अटैक हेलीकॉप्टरों को एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी से जोड़ के इसे और ताकतवर बनाने का प्रयास कर रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ कोलकाता बेस एक प्राइवेट सेक्टर कंपनी के तरफ से इंडियन एयरफोर्स के हेलीकॉप्टरों के लिए हेलीकॉप्टर लॉन्च ड्रोनों के डेवलपमेंट किया जा रहा है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक कोलकाता स्थित कंपनी ड्रोन टेक लैब की तरफ से हाल ही में ही I D E X Aditi 1.0 के चैलेंज को जीता गया और बेसिकली इस चैलेंज के अंतर्गत कंपनी के तरफ से एक innovative helicopter launch armed drone या फिर कहे तो वेपनाइज्ड हेलीकॉप्टर लॉन्च ड्रोनों को डेवलप करने का बात रखा गया है। कंपनी के ये जो कॉन्सेप्ट है ये इतना इनोवेटिव है कि ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को काफी अधिक आकर्षित किया है। अब दोस्तों I D E X Aditi 1.0 challenge जो है ये एक इनोवेटिव चैलेंज है जिसके अंतर्गत बेसिकली भारत के प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को हथियारों के डेवलपमेंट को लेकर प्रोत्साहित किया जाता है। I D E x के अंतर्गत कई सारे स्टार्टअप्स और कई सारे प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को कई तरीके के इनोवेटिव हथियार डेवलप करने को लेकर फंड दिया गया है और इवन गवर्नमेंट की तरफ से मदद भी किया जा रहा है।
और दोस्तों ऐसे कंपनियों में अब जल्द ही कोलकाता स्थित ये ड्रोन टेक लैब भी शामिल होने वाला है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ड्रोन टेक लैब की तरफ से जो हेलीकॉप्टर लॉन्च ड्रोनों का डेवलपमेंट किया जाएगा, ये असल में मैन अनमैन टीमिंग सिस्टम्स के साथ काम कर सकेगा और ये करीब करीब 40 किलोमीटर रेंज वाला ड्रोन होगा। कंपनी की तरफ से अपने इनोवेशन को लेकर दावा किया जा रहा है कि ये फिलहाल एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ कॉम्पिटेबल होगा। मतलब भारत के पास जो भी हेलीकॉप्टर है उन हेलीकॉप्टरों में ही इन हेलीकॉप्टर लॉन्च ड्रोनों को इंटीग्रेट किया जा सकेगा और इवन इंडियन एयरफोर्स के पास जो एम आई सेवनटीन जैसे हेलीकॉप्टर है वो भी इन सिस्टमों के साथ आसानी से कंफर्टेबल हो पाएगा। इवन कंपनी की तरफ से ये भी दावा किया जा रहा है कि कंपनी के द्वारा डेवलप किए जाने वाला जो सिस्टम है वो काफी अधिक प्रिसीजन टारगेट के साथ होगा और इवन इसके हाई डिग्री एक्यूरेसी के साथ साथ सर्कुलर एरर प्रोबेबल जो है वो भी पांच मीटर से कम होगा। इवन बड़े टारगेट के लिए तो ये केवल मात्र तीन मीटर के दायरे के अंदर जाके ही टारगेट को हिट कर सकेगा। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये हाईली पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ टारगेट को हिट करने का कैपेबिलिटी रखेगा। इवन इस एक्यूरेसी को अचीव करने के लिए कंपनी की तरफ से इसमें एडवांस गाइडेंस और नेविगेशन सिस्टम्स का उपयोग किया जाएगा, जिनमें इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इंफ्रारेड सिस्टम से शुरू करके जीपीएस डिनाइल एनवायरनमेंट के लिए भी कई तरीके के इफेक्टिव सिस्टम होगा। इवन रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि इन ड्रोनों के पास पायलट कंट्रोल से शुरू करके वीडियो रिले भी होगा। मतलब पायलट इन ड्रोनों को लॉन्च करने के बाद टारगेट को हिट किया है कि नहीं उसे भी मॉनिटर कर पाएंगे और इवन इस मॉनिटरिंग से ये भी जांचा जा सकेगा कि जो मिशन है वो सफल हुआ है कि नहीं। जबकि इसके अलावा मल्टी ड्रोन कम्युनिकेशन सिस्टम्स को भी इसमें जोड़ा जाएगा। मतलब सिंगल कंट्रोल यूनिट के द्वारा कई तरीके के ड्रोनों को, कई सारे ड्रोनों को लॉन्च करने के साथ साथ इवन सिंगल हेलीकॉप्टर के द्वारा मल्टीपल ड्रोनों को भी कंट्रोल किया जा सकेगा। जबकि दोस्तों सबसे खास बात है इसके मॉड्यूलर डिजाइन और इजी टू यूज। कंपनी की तरफ से दावा किया जा रहा है कि इसके मेंटेनेंस और हैंडलेबिलिटी को और आसान रखने के लिए इसे एक मॉड्यूलर डिजाइन के अंतर्गत डेवलप किया जा रहा है ताकि इसका यूज भी आसान हो और इसे यूज करने के लिए अधिक ट्रेनिंग का आवश्यकता ना पड़े। फिलहाल दोस्तों इस तरीके के लॉइटरिंग म्यूनिशनों को अगर देखा जाए तो भारत के कई सारे प्राइवेट सेक्टर कंपनी और कई सारे स्टार्टअप्स की तरफ से ऐसे लॉइटरिंग म्यूनिशनों का डेवलपमेंट तो किया गया है, लेकिन इनमें से ज्यादातर जो लॉइटरिंग म्यूनिशन है वो ड्रोन के रूप में काम नहीं करता है बल्कि आत्मघाती ड्रोनों के रूप में ही काम करता है। पर यह पहली बार की तरह दावा किया जा रहा है कि कोलकाता बेस्ड कंपनी की तरफ से केवल मात्र एक ऐसे वेपनाइज्ड ड्रोन का ही डेवलपमेंट नहीं हो रहा है जो कि टारगेट को निशाना बना सके, बल्कि साथ ही साथ ऐसे ड्रोन को तैयार किया जाएगा जो कि हेलीकॉप्टरों से लॉन्च हो सकेगा। और दोस्तों अगर ऐसा होता है तो एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी के साथ साथ ड्रोन कैपेबिलिटी में भी इंडिया अपने हेलीकॉप्टरों को एनहेंस कर सकेगा और इवन इससे जो मॉडर्न वॉरफेयर है उसमें इंडिया का पकड़ और मजबूत होगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ से ड्रोन डिफेंस और ड्रोनों को लेकर जिस तरीके से काम किया जा रहा है, क्या इससे आने वाले चार से पांच साल के अंदर भारत अपने आप को एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी और ड्रोन डिफेंस के मामले में आत्मनिर्भर कर पाएगा या नहीं? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।